Hello hello, mic check mic check, आवाज आ रही है क्या भाई? अरे सब आ गए क्या भाई साहब? Hello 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 hello, आवाज आ रही है क्या भाई? चलो आ रही है, मेरे को लगता है आवाज तो आ रही है, क्लियर क्लियर। आ जाओ भाई फटाफट फटाफट। सर स्टैंड अप इंडिया की one condition should be greenfield venture, so sir if the person wants to start another venture in different sector than before, so he can be. नहीं, नहीं मिलेगा हर्षिता मलिक, बिल्कुल नहीं। फर्स्ट टाइम वेंचर होना चाहिए उसका, दूसरे सेक्टर से कोई लेना देना नहीं है, कोई और सेक्टर में कर चुका है दूसरे दोबारा नहीं मिलेगा। ओके ओके, आ जाओ भाई फटाफट आ जाओ, जल्दी जल्दी आ जाओ। अरे बिल्कुल टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, जल्दी जल्दी आ जाओ भाई साहब, सब आ जाओ, आगे बढ़ते हैं हम लोग। Hello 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 hello, mic check mic check. Like वाइक कर सकना हो तो कर सकते हो अगर अच्छा लगता है तो, बाकी आपकी मर्जी। जल्दी जल्दी आ जाओ भाई। चैप्टर आज अपने को मतलब ये भी करंट अफेयर का एक चैप्टर कंप्लीट हुआ, उसका क्विज कर लेने वाले हैं, ठीक है ना। इसका भी अगर हो जाए तो फिर इसका भी क्विज ले लेंगे। तो आ जाओ भाई फटाफट फटाफट। स्किल इंडिया के ऊपर हम बात कर रहे हैं, स्किल इंडिया, जल्दी जल्दी विदाउट वेस्टिंग टाइम। चलो बढ़िया हो गया, वो लेक्चर कंप्लीट हो गया, ये लेक्चर आपने अभी देख लो थी है, कोई दिक्कत नहीं। चलो सॉरी, चलिए। सो लास्ट क्लास में हमने स्टार्टअप इंडिया कंप्लीट कर दिया था, ठीक है ना। एक्सक्यूज मी, लास्ट क्लास में हम लोगों ने स्टार्टअप इंडिया क्या था कंप्लीट कर दिया था। डिटेल में हमने स्टार्टअप इंडिया के बेनिफिट्स पढ़े थे, ठीक है ना। और फिर हमने स्टैंडअप और स्टार्टअप के डिफरेंशिएशन भी देखा था कि भाई स्टार्टअप इंडिया और स्टैंडअप इंडिया इनमें फर्क क्या होता है, ये भी हमने डिस्कस किया था, ठीक है। तो अभी एक बार क्विक रिवीजन कर देते हैं स्टार्टअप इंडिया की, फिर हम नेक्स्ट कंसेप्ट चालू करते हैं। भाई कल जब हमने स्टार्टअप इंडिया की बात करी थी तो हमने बोला था कि स्टार्टअप इंडिया जो है ये स्कीम के अंदर गवर्नमेंट चाहती है कि ज्यादा से ज्यादा हमारी कंट्री के अंदर एम्प्लॉयमेंट क्या हो, जनरेट हो, प्लस वेल्थ साथ ही साथ क्या हो, क्रिएट हो। और ये तभी पॉसिबल है, गवर्नमेंट का मानना है कि जब हम एंटरप्रेन्योर्स को प्रमोट करेंगे, मतलब जो एंटीप्रेन्योर्स है उनको अगर हम प्रमोट करेंगे तभी ये सिनेरियोस क्या है, पॉसिबल है। क्योंकि एक एंटरप्रेन्योर बनता है तो बट ऑब्वियस सी बात है उसी की वजह से काफी सारे लोगों को क्या मिलती है, जॉब मिलती है। तो that is called as entrepreneurship को प्रमोट अगर कर रहे हैं तो उसकी वजह से एम्प्लॉयमेंट क्रिएट होंगी, साथ ही साथ वेल्थ क्रिएशन भी होगा। अच्छा, मजे की बात अगर मैं आपको बताऊं तो ये स्टार्टअप इंडिया को अगेन प्रमोट करने का जो गोल है उसके पीछे और इंटेंशन भी है, ताकि हमारी कंट्री के अंदर इनोवेशन क्या हो, प्रोडक्ट और सर्विसेज के अंदर, प्रोडक्ट गुड्स एंड सर्विसेज के अंदर क्या हो, इंक्रीज हो। मतलब इनोवेशन ज्यादा जरूरी है। देखो, ट्राई टू अंडरस्टैंड, अगर ये स्टार्टअप इंडिया को प्रमोट नहीं किया जा रहा है, स्टार्टअप्स को प्रमोट नहीं किया जा रहा है हमारी कंट्री में, तो बट ऑब्वियस सी बात है कोई भी बंदा स्टार्टअप नहीं खोल पाएगा। और अगर जहां हजार बंदे स्टार्टअप खोल सकते थे वहां से दस या पंद्रह लोग स्टार्टअप क्या करेंगे, चालू करेंगे, क्योंकि इसके अंदर रिस्क ज्यादा होता है, दिक्कतें ज्यादा होती है, नया इनोवेशन करना होता है, प्रॉब्लम्स बहुत आती है उसके अंदर। तो इसीलिए गवर्नमेंट ने इनको क्या देने चालू कर दिए, काफी सारी बेनिफिट्स देना चालू कर दिए। तो बेसिकली 2016 के बाद है ना, बेसिकली सिक्सटीन ऑफ जनवरी 2016 में, सोलह जनवरी सोलह जानू 2016 में क्या चालू हुआ, ये startup India scheme Modi government ने, इंडियन गवर्नमेंट ने क्या करी, लॉन्च करी। और बेसिकली इसके अंदर कितने बेनिफिट देना चालू करी, पांच बेनिफिट गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने स्टार्टअप इंडिया स्कीम के अंदर दी है। लोन वोन नहीं दे रही है, try to understand, stand up India के अंदर लोन दिया जाता है, यहाँ पे लोन नहीं दिया जा रहा है। यहाँ पे क्या दिया जा रहा है, यहाँ पे आप लोगों को कुछ बेनिफिट्स मिल रहे हैं। पहला बेनिफिट आपको मिलता है in the form of financial benefit. पहला बेनिफिट आपको मिलता है in the form of financial benefit. भाई साहब फाइनेंशियल बेनिफिट बोले तो क्या, फाइनेंशियल बेनिफिट बोले तो क्या होता है, फाइनेंशियल बेनिफिट बोले तो गवर्नमेंट यहाँ पे आपको बोलती है कि भाई साहब जो भी तू अपने नए प्रोडक्ट का इनोवेशन का क्या करवाएगा, पेटेंट करवाएगा, तो उसकी जो पेटेंट कॉस्ट होती है वो काफी ह्यूज होती है, काफी हैवी होती है। तो जो भी तेरी पेटेंट कॉस्ट रहेंगी उस पेटेंट कॉस्ट का अस्सी प्रतिशत, एट्टी परसेंट हम तेरे को क्या प्रोवाइड कर देंगे, रिबेट प्रोवाइड कर देंगे। मतलब अगर मान लो सौ रुपए लग रहे हैं पेटेंट को रजिस्टर्ड करवाने में, तो एट्टी रुपीज का बेनिफिट मिल जाएगा, सिर्फ ट्वेंटी रुपीज पे करने पड़ेंगे। तो पहला यहाँ पे रिबेट दे दिया इन पेटेंट कॉस्ट एटी परसेंट का। दूसरा, इनकम टैक्स या कैपिटल गेन पे जो भी टैक्स लगता है वो तीन साल के लिए इनकॉर्पोरेशन ईयर से तीन साल के लिए पूरी तरीके से हटा दिया गया। मतलब जो भी इनकॉर्पोरेशन ईयर है वहां से लेके तीन साल तक पूरा हटा दिया गया। Next, registration benefit. Registration benefit मतलब क्या, एवरीवन बिलीव्स कि इनकॉर्पोरेशन और रजिस्ट्रेशन ऑफ बिजनेस ये दोनों बहुत ज्यादा डिफिकल्ट काम है। मतलब बिजनेस रन करने से ज्यादा बोलते हैं कि वो रजिस्ट्रेशन और इनकॉर्पोरेशन करना धंधे का ये ज्यादा डिफिकल्ट है। तो बेसिकली उसके लिए एक सिंगल विंडो स्टार्टअप अरेंज कर दिया गया स्टार्टअप इंडिया हब में, और साथ ही साथ single window doubt problem doubt solving भी वहां पे क्या कर दिया गया, रख दिया गया।
नेक्स्ट अगर मैं बात करूं तो गवर्नमेंट टेंडर्स, तो गवर्नमेंट टेंडर्स के आगे अंदर भी इनको क्या मिल रही है, प्रायोरिटीज मिल रही है। मतलब पहले तो बात तो गवर्नमेंट टेंडर्स के अंदर प्रायर एक्सपीरियंस की कोई रिक्वायरमेंट नहीं है, मतलब बेसिकली वैसे सबके लिए होती है, बस स्टार्टअप इंडिया स्कीम में अगर तुम रजिस्टर्ड हो तो तुम्हारे लिए प्रायर पीरियड की कोई रिक्वायरमेंट नहीं है। दूसरा पीरियड प्रायर एक्सपीरियंस की कोई रिक्वायरमेंट नहीं है। दूसरा यहाँ पे प्रायोरिटी भी मिलेंगी, मतलब जो स्टार्टअप इंडिया स्कीम के अंदर रजिस्टर्ड है और वो गवर्नमेंट टेंडर्स के लिए अप्लाई कर रहा है तो उसको यहाँ पे क्या भी मिलेंगी, प्रायोरिटी भी मिलेंगी। Are getting my point? तो वो भी बात बढ़िया बढ़िया खतरनाक होगी कि तुमको क्या भी मिल रही है, प्रायोरिटी भी मिल रही है। सेकेंड पॉइंट अगर मैं बोलूं तो ह्यूज नेटवर्किंग अपॉर्चुनिटीज, मतलब दो स्टार्टअप फेस्ट एनुअली क्या करा जाता है, ऑर्गेनाइज करती है गवर्नमेंट, डोमेस्टिक लेवल पे भी और इंटरनेशनल लेवल पे भी, ताकि भाई साहब आपको यहाँ पे क्या हो सके, ज्यादा से ज्यादा लोगों से मिलने का मौका मिल सके। इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट भी हमने देखे थे। उसके अगेन लाइक सबसे इंपॉर्टेंट कंडीशन है जो आपको याद रखनी है, जो पेपर में पूछ सकते हैं, और वो ये कि स्टार्टअप इंडिया के अंदर ये सिर्फ तीन टाइप के ऑर्गेनाइजेशन ही, यानी ये तीन टाइप के बिजनेस एंटिटीज ही क्या कर सकते हैं, रजिस्टर्ड कर सकते हैं। पहला पार्टनरशिप फर्म, दूसरा लिमिटेड लायबिलिटी पार्टनरशिप फर्म, तीसरा private limited company. That means अगर कोई सोल प्रोप्राइटर है, इंडिविजुअल है, तो वो यहाँ पे रजिस्टर्ड नहीं हो सकता है। कोई पब्लिक लिमिटेड कंपनी है तो वो यहाँ पे कहा नहीं हो सकती है, रजिस्टर्ड नहीं हो सकती है। ओनली एंड ओनली जो रजिस्टर्ड होगा that is nothing but partnership firm and limited liability partnership firm and private limited companies. Clear? अरे बोलो क्लियर और नॉट क्लियर? क्लियर? देखो यार ये तो ये तो कॉमन सेंस की बात है। टाइम मतलब क्या होता है, कुछ बच्चे बोल रहे टाइम लगेगा क्या, कॉमन सेंस की बात है। तीन चैप्टर है, पच्चीस मार्क है, तुम इकोनॉमिक्स के ऊपर एक एक महीना दे देते हो और कितने मार्क का वहाँ पे मिलता है तुम्हारे को, पाँच पच्चीस मार्क, उसके एवज में तुमको वहाँ पे पाँच से छः चैप्टर्स पढ़ने पड़ते हैं, ठीक है ना। यहाँ पे पच्चीस मार्क है, सिर्फ तीन चैप्टर है, और तुम मेरे से एक्सपेक्ट कर रहे हो कि मैं रप रप भगा के खत्म कर दूँ। पागल हो कब, दिमाग जगह पे है कि नहीं? नहीं ऐसा बोलना जरूरी है तुमको, तभी अक्कल आती है। तो पाँच पच्चीस मार्क में तीन चैप्टर मिल रहे हैं, फ्री में मार्क्स मिल रहे हैं, उसमें भी तुमको ऐसा है कि नहीं वो भी डिटेल में नहीं पढ़ना है, फिर बोलते मार्क्स नहीं मिला, ऐसा थोड़ी ना होता है। चलो आ जाओ नालायक को पास कराने की, अच्छे मार्क्स दिलाने की गारंटी मेरी है, ठीक है ना। तो तुम सिर्फ पढ़ने का काम किया करो। आ जाओ स्किल इंडिया पे, नेक्स्ट पॉइंट पे आते हैं, दैट इज स्किल इंडिया। अब ये स्किल इंडिया वैसे ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है बेसिकली, पर इसमें से भी क्वेश्चन आते हैं, ऐसा नहीं है कि क्वेश्चन नहीं आते हैं, लेकिन इतने ज़्यादा डीप में इसके अंदर हम नहीं जाएंगे, जितना डीप में ज़रूरी है उतना ही जाएंगे, क्योंकि इसके अंदर फालतू में ना कंफ्यूजन तुम लोगों को ज़्यादा होते हैं, ठीक है ना। अननेसेसरी के कंफ्यूजन इसके अंदर तुमको क्या होते हैं, ज़्यादा होते हैं। सो विल ट्राई कि हम इसके अंदर ज़्यादा डिटेल में ना जाए।
ठीक है, ओके, एक second, just give me a second. यहाँ पे जैसे जैसे मैं पढ़ाऊंगा वैसे वैसे पढ़ते चलना, अभी जो बचा हुआ बैलेंस चैप्टर है उसके अंदर, ठीक है, ताकि तुम लोगों को दिक्कतें कम आए, नहीं तो दिक्कतें ज़्यादा आ जाएंगी फालतू में। और थोड़ा टाइम तो लगेगा भाई किसको, एनवायरनमेंट के चैप्टर्स कंप्लीट करने के लिए, नहीं तो मज़ा नहीं आएंगी। और खासकर फर्स्ट चैप्टर तो बड़ा है, सो फिर डोंट एक्सपेक्ट कि मैं एकदम भगाते हुए चलूँ, ठीक है, नामुमकिन है। तीन चैप्टर उसमें भी अगर भगा दौड़ी करूंगा तो कोई मतलब नहीं आएगा पढ़ाने का। चलो तो अब बात करते हैं स्किल डेवलपमेंट की। भाई साहब गवर्नमेंट एक और बहुत जोरदार चीज बोलती है, गवर्नमेंट बोलती है कि हम अपनी कंट्री को स्किल कैपिटल बनाना चाहते हैं वर्ल्ड का। स्किल कैपिटल बोले तो क्या बोले यार, देखो हर बंदा जरूरी नहीं है कि डिग्री ले लेता है, हर बंदा जरूरी नहीं है कि डिग्री ले सकता है, ठीक है ना, सबके बस सब नहीं ले पाते, कोई सारे कारण होते हैं उसके पीछे, सबके पास या तो पैसा नहीं होता है या मतलब कॉलेजेस में एडमिशन नहीं मिलता है, बहुत सारे फैक्टर्स है, तो हर बंदा डिग्री नहीं ले सकता है। बट हम क्या करना चाहते हैं, बोले हर बंदे के हाथ में कोई ना कोई स्किल डालना चाहते हैं, ताकि उसकी मदद से वो अपना जिंदगी का क्या कर सके, गुजारा कर सके, प्लस हमारी कंट्री के अंदर स्किलफुल लेबर फोर्स भी क्या हो, क्रिएट हो। देखो चाइना और इंडिया में ये भी एक बहुत बड़ा फर्क है, चाइना के अंदर लेबर है बट लेकिन लेबर के साथ साथ वहां पे स्किलफुल लेबर ज्यादा है, जिसके अंदर स्किल्स भरभर भरपूर है वो स्किलफुल लेबर जो है वो चाइना के अंदर ज्यादा है। कहीं ना कहीं ये भी चीज जो मैन्युफैक्चरिंग वाले लोग हैं, जो इंडस्ट्री सेटअप करने वाले लोग हैं, उनको लुभाती है, इसी वजह से वो चाइना भी जाते हैं। तो दैट इज अगेन यहाँ पे एक पॉइंट आपको और समझने वाला है कि स्किलफुल लोग होना बहुत जरूरी है। और इंडिया के अंदर लेबर है लेकिन इतने ज्यादा स्किलफुल लोग नहीं है, तो गवर्नमेंट ने एकदम बात को ठान लिया, आज से नहीं कई सालों पहले से, ठीक है ना। और गवर्नमेंट ने बोला कि हम हम भी इंडिया के अंदर भरपूर स्किलफुल लोगों को क्या करेंगे, तैयार करेंगे, मतलब स्किलफुल वर्कफोर्स क्या करेंगे इंडिया के अंदर हम तैयार करेंगे, ठीक है ना। तो गवर्नमेंट ने भी ये बात बोली भाई। अब गवर्नमेंट ने यहाँ पे एक और चीज ध्यान से बोली, सुनना मेरी बात, कि जो स्किलफुल लोग हैं, ठीक है ना, स्किल कैपिटल बोलते हैं हम जिनको इंडिया का स्किल कैपिटल बनाना चाहते हैं वर्ल्ड का, किसको, इंडिया को, तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा, उसके लिए उनको स्किल प्रोवाइड करनी पड़ेगी। अब स्किल कोई भी हो सकती है, देखो किसी का मेकअप करके देना इज ऑल्सो स्किल, ये पंखा रिपेयर करना इज ऑल्सो स्किल, गाड़ी रिपेयर करना इज ऑल्सो स्किल, समझ में आई बात। इसके भी कोर्सेज होते हैं, मैकेनिक के, डीजल मैकेनिक के, गाड़ी रिपेयरिंग के, तुम्हारा मेकअप वेकअप के, बहुत सारे ऐसे कोर्सेज होते हैं, स्किल कोर्सेज बोला जाता है उसको, बोला जाता है ITI, industrial training institute. Generally आपने सुने भी होंगे, इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट, समझ में आई बात, आईटीआई। अब बेसिकली यहाँ पे क्या करवाया जाता है, यहाँ पे आप लोगों को स्किल का नॉलेज दिया जाता है, रेदर देन पढ़ाने से ज्यादा आपको यहाँ पे काम सिखाया जाता है, स्किल प्रोवाइड करी जाती है ताकि आप वो स्किल की मदद से अपना जीवन क्या कर सको, गुजार सको। तो गवर्नमेंट ने उसके लिए क्या करा, गवर्नमेंट ने उसके लिए ध्यान से सुनना, एक एनएसडीसी का गठन करा। किसका गठन करा? जितना मैं पढ़ाते चल रहा हूँ ना उतना सुनते चलना है, यहाँ पे ज्यादा इधर उधर टाइम पास नहीं करना, ठीक है ना। अब यहाँ पे ध्यान से सुनना, national skill development corporation NSDC का क्या करा गवर्नमेंट ने, गठन करा। किसका गठन करा बोल रहा हूं मैं? एनएसडीसी का, नेशनल स्किल डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन का, ठीक है ना। Which is a non profit public private partnership, which is a non profit public limited company. Basically एक ऐसी कंपनी बनाई गई, सेक्शन 8 आप लोगों ने सुना होगा कि कंपनीज एक्ट का जो सेक्शन 8 होता है 2013 का और 1956 का सेक्शन 25, बेसिकली दोनों एक ही चीज है, दोनों के अंदर जो बातें बोली है वो एक ही है, बस फर्क ये है कि सेक्शन 25 जो है वो बिलोंग करता है कंपनीज एक्ट 1956 को, ठीक है ना, और सेक्शन 8 जो है वो बिलोंग करता है, अ, कंपनीज एक्ट 2013 को। बेसिकली दोनों के अंदर बात वही बोली हुई है, वो क्या कि जो नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशंस होती है वो इन सेक्शंस के अंदर क्या होती है, रजिस्टर्ड होती है। तो बेसिकली यहाँ पे भी वही लिखा है कि एनएसडीसी जो है एक नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन जो कि रजिस्टर्ड हुई है सेक्शन 8 ऑफ कंपनीज एक्ट 2013 के तहत, क्योंकि पुराना वाला सेक्शन का कोई मतलब नहीं है सेक्शन 25 का, ठीक है ना। और एनएसडीसी जो है बेसिकली ये सेटअप करी गई by ministry of finance as a public private partnership. इसके अंदर जो मार्क करते चल रहा हूँ सारे पॉइंट मार्क करते चलना, ठीक है ना, वो सारे पॉइंट इंपॉर्टेंट रहेंगे। मतलब एनएसडीसी जो बनाई गई वो किसने बनाया? मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस ने, as a public private partnership. Public private partnership का मतलब क्या होता है? गवर्नमेंट अकेली ये नहीं चला रही है, गवर्नमेंट के साथ साथ प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन भी इसकी क्या है, पार्टनर है, इसकी क्या है, शेयर होल्डर है। मतलब ये जो एज ए कंपनी फॉर्म करेगी नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन, ये basically public private partnership model पे पीपीपी मॉडल जो बोला जाता है उसके अंतर्गत क्या करी गई, बनाई गई। इसके अंदर जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया है उसकी through ministry of skill development and entrepreneurship वो 49% होल्ड करती है, और जो प्राइवेट सेक्टर है वो बैलेंस 50% क्या, 51% क्या करता है, होल्ड करता है। मतलब सिंपल है कि प्राइवेट सेक्टर जो है ये ऑर्गेनाइजेशन के अंदर 51% शेयर होल्ड करता है, और जो गवर्नमेंट का कौन सी वाली ministry, ministry of skill development and entrepreneurship, I am again saying MSME, ministry of skill development and entrepreneurship, I am again repeating ministry of skill development and entrepreneurship, that is MSME जो है वो इसके अंदर 49% शेयर होल्ड करती है, और 51% शेयर जो है वो होल्ड किया जाता है बाय दी, अ, प्राइवेट सेक्टर। तो ये जो बनाई गई ऑर्गेनाइजेशन ये क्यों बनाई गई, इसके पीछे कारण क्या था, ये तो आपने सिर्फ इसका बनावट समझे कि भाई साहब ये एक नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है जो कि सेक्शन 8 ऑफ कंपनीज एक्ट के अंदर रजिस्टर्ड होकर बनी, जो पब-, अ, मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस ने पीपीपी मॉडल के थ्रू बनाई है, लेकिन किसके थ्रू ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने बनाई है, कौन इसके अंदर है, तो ministry of, uh, ministry of skill development and entrepreneurship that is MSDE holds 49% और 51% hold by the 51% of the share capital that is hold by the, uh, public. Clear? समझा या नहीं समझा?
Clear? That is MSD, मैंने गलती से एमएसएमई बोल दिया था, एमएसडी। अब क्यों बनाई गई? तो NSDC aims to promote skill development by catalyzing creation of large quality and for profit vocational institute. देखो इनका काम क्या है एनएसडीसी का? एनएसडीसी का काम है कि ये इस तरीके के वोकेशनल इंस्टीट्यूट तैयार करे जो vocational institute quality, large quality और प्रॉफिट मेकिंग क्या हो, वोकेशनल इंस्टीट्यूट हो। बेसिकली क्या होता है, प्रॉफिट मेकिंग वोकेशनल इंस्टीट्यूट बोले, क्वालिटी वोकेशनल इंस्टीट्यूट बोले तो मतलब जहां पे ये स्किल्स की ट्रेनिंग दी जाती है। एनएसडीसी स्किल्स की ट्रेनिंग नहीं देता है, एनएसडीसी आपको नहीं पढ़ाता है कि स्किल की ट्रेनिंग आपको एनएसडीसी नहीं देता है। एनएसडीसी का काम है कि ऐसे इंस्टीट्यूट वो रन बनाए, ऐसे इंस्टीट्यूट वो क्रिएट करे जो कि वोकेशनल इंस्टीट्यूट कहलाए जाते हैं, ठीक है ना, जो आप लोगों को क्या दे, इस टाइप की services they. And again NSDC is a non profit organisation, लेकिन ये जो वोकेशनल इंस्टीट्यूट बनेंगे, ये जो वोकेशनल इंस्टीट्यूट बन रहे हैं, ये सारे क्या है, फॉर प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है। क्योंकि गवर्नमेंट ये बात बहुत भली भांति जानती है कि अगर प्राइवेट वाला बंदा कोई भी इंस्टीट्यूट खोलेगा तो वो तभी उसके अंदर काम करेगा जब उसको उसके अंदर क्या दिख रहा होगा, प्रॉफिट दिख रहा होगा, फायदा दिख रहा होगा। अदरवाइज कोई भी प्राइवेट बंदा कभी वो काम नहीं करेगा। तो गवर्नमेंट चाहती है कि भाई देखो हमारा इंटेंशन क्लियर है कि हमारी कंट्री के लोगों को स्किल्स क्या हो, प्रोवाइड हो, उसके लिए क्वालिटी स्किल्स प्रोवाइड हो, लार्ज स्केल पे हो, तो उसके लिए बट ऑब्वियस सी बात है कि साथ में जो इंस्टीट्यूट रन करने वाले हैं वो इंस्टीट्यूट प्रॉफिट मेकिंग होने चाहिए, तभी वो इंस्टीट्यूट लंबे समय तक, लॉन्ग टाइम तक क्या होंगे, रन होंगे। तो दो चीजें अलग अलग है। NSDC is a non profit organisation, वो क्यों? एनएसडीसी कौन है? जो वोकेशनल इंस्टीट्यूट बनाती है। वोकेशनल इंस्टीट्यूट कौन है? जो एक्चुअली में स्किल्स क्या करते हैं, प्रोवाइड करते हैं। तो दोनों में फर्क है। वोकेशनल इंस्टीट्यूट स्किल्स प्रोवाइड करते हैं, स्किल की ट्रेनिंग देते हैं, और एनएसडीसी वो वोकेशनल इंस्टीट्यूट को क्या करती है, फॉर्म करती है। Are getting my point? इसमें बच्चों को बड़ा कंफ्यूजन रहता है, इसलिए क्लियर करा। नैन्सी, एमएसडीई का फुल फॉर्म लिखा हुआ है, ministry of skill development and entrepreneurship, ये तो लिखा है बच्चे, देखो ministry of skill development and entrepreneurship, clear. तो एनएसडीसी का एम समझ में आया कि वो क्या करे, large creation of large quality for non for profit vocational institute create करे। Further the organisation provide build scalable and profitable vocational training institute. Its mandate also enable to support system focusing on quality assurance, information system, train the trainer, academics either on directly or through partnership. देखो गवर्नमेंट बोलती है कि भाई इसका मेन इंटेंशन रहेगा इंस्टीट्यूट का कि इंफॉर्मेशन क्वालिटी एश्योरेंस प्रोवाइड करे और ट्रेनर्स को भी ट्रेनिंग दे। अब डायरेक्टली करे या पार्टनरशिप के थ्रू करे वो उनकी मर्जी, लेकिन वो कर सकते हैं। तो ये कौन करेगा? वो वोकेशनल इंस्टीट्यूट। एनएसडीसी क्या करेगा? वो वोकेशनल इंस्टीट्यूट बनाने में, वो वोकेशनल इंस्टीट्यूट को बनने में क्या करेगा, हेल्प करेगा, ठीक है ना। मतलब हमारी कंट्री में वोकेशनल इंस्टीट्यूट का एक पूरा क्या बोलते हैं उसको, क्या वर्ड आता है, क्या बोलते हैं, एक पूरा का पूरा आ, मैं भूल रहा हूँ वो वर्ड, क्या क्रिएट हो जाए, मैं भूल रहा हूँ, याद दिलाओ बड़ा जरा मेरे को।
चेन क्रिएट हो जाए, पूरी की पूरी क्या हो जाए, बड़ी चेन क्रिएट हो जाए, मतलब हर गांव, हर शहर, हर तबके में एक वोकेशनल इंस्टीट्यूट ट्रेनिंग सेंटर क्या हो, फॉर्म हो। ऐसा किसका मानना है? एनएसडीसी का ऐसा मानना है। ऐसा किसका मानना है? एनएसडीसी का मानना है। तो वो वो काम में लगी हुई और वोकेशनल इंस्टीट्यूट बनाने के बाद वोकेशनल इंस्टीट्यूट क्या करते हैं, ट्रेनिंग प्रोवाइड करते हैं, ठीक है ना। अब नीचे की लाइन में आना, वहां देखना 21 सेक्टर के अंदर अगेन इनका क्या है, फोकस है। कितने सेक्टर के अंदर? 21 सेक्टर्स के अंदर क्या है इनका फोकस है। 21 सेक्टर्स के अंदर फोकस का मतलब क्या हो गया कि बेसिकली ये 21 सेक्टर जो है इसके अंदर ट्रेनिंग हम क्या करेंगे, प्रोवाइड करेंगे। तो आपको याद कितना रखना है, जितना मैं मार्क कर रहा हूँ इसके अंदर जितना मैं मार्क कर रहा हूँ उतना आपको याद रखना है। मैं वापस से बोल रहा हूँ, जितना मैं मार्क कर रहा हूँ उतना आपको याद रखना ही रखना है, ठीक है ना। उसके अलावा नहीं भी रखे तो चलेगा, रीड भी कर ले तो चलेगा, ठीक है ना। इसलिए मैं मार्किंग करके दे रहा हूँ। क्लियर, यस और नो? यहां तक देखो, उसमें टुकड़े टुकड़े में डाउट लेते चलूंगा इसके, क्योंकि कैसा है ना, ये बच्चों को कंफ्यूज ज्यादा करता है इसीलिए, नहीं तो एक साथ पढ़ा दूंगा ना तो फिर ऐसा सो जाओगे, बोर हो जाएंगे और डाउट भी बहुत ज्यादा क्रिएट हो जाएंगे। तो बेटर है कि हम बीच बीच में गैप ले लेके पढ़े इसको, ठीक है ना, तो ताकि पढ़ना भी कंप्लीट हो जाए और दिक्कत भी ना आए। क्लियर, यहां तक कोई डाउट है? सुमित शर्मा, हम बच्चे नहीं है अब, तो क्या पप्पा बन गए हो? नहीं नहीं, मतलब क्या कहना क्या चाहते हो, कहना क्या चाहते हो तुम? ओके सर, आप इतना एक्सप्लेन कर देते हो, डाउट ही नहीं रहता है। पीपीपी मॉडल होता है पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप, मतलब गवर्नमेंट और प्राइवेट सेक्टर दोनों जब मिलके काम करते हैं तो that is called as PPPP. Okay sir, MSDC और एनएसडीसी अलग अलग है। हाँ, एनएसडीसी इज अ कॉर्पोरेशन, ठीक है ना, जो एक कॉर्पोरेशन गवर्नमेंट ने फॉर्म करी है, ठीक है ना। वो एनएसडीसी के अंदर जो आ, क्या बोलते हैं मिनिस्ट्री पार्टनर है, शेयर होल्डर है, वो है NSD, that is MSD, that is ministry of skill development and entrepreneurship. Yes, MSDC के अकॉर्डिंग लेंगे, एज इन एनएसडीसी के अकॉर्डिंग लेंगे। अरे ये देखो, ये कुछ लोग ना इसमें डाउट आ गया, देखो मैं बोला ना डाउट आते ही चाहिए भाई। एमएसडीई इज एन मिनिस्ट्री, ये एमएसडीई कोई ऑर्गेनाइजेशन नहीं है, ये मिनिस्ट्री का नाम है, ठीक है ना। जो मिनिस्ट्री ये सारे प्रोग्राम्स को क्या कर रही है, रन कर रही है। एमएसडीसी के थ्रू क्या बनाया गया, एनएसडीसी बनाया गया। क्या बनाया गया, एक ऑर्गेनाइजेशन जिसका नाम दिया गया नेशनल स्किल डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन, जिसका काम क्या है कि वो वोकेशनल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट क्या करे, बनाए, ठीक है ना। वोकेशनल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट क्या करे, वो रन करे, बनाए। क्लियर? हाँ, कुछ केसेस में फ्री में होता है जहाँ पे गवर्नमेंट उनको पेमेंट करती है, कुछ केसेस में चार्जेबल होता है। यस, ठीक है, आते हैं उसके ऊपर भी, नीचे आते हैं फिर बात करते हैं। यहाँ तक क्लियर हो गया सर? आप इतना अच्छा पढ़ाते डाउट ही नहीं। ओके, अरे बेटा धीरज सोलंकी वो उनका शेयर है, मतलब एक अगर कंपनी फॉर्म हुई है तो कंपनी के अंदर 49% शेयर जो है वो एमएसडीसी का है, ministry of skill development and entrepreneurship का है, 51% शेयर जो हिस्सा हिस्सा वो है प्राइवेट सेक्टर का। हर्षित, दो मिनिस्ट्रीज इंक्लूड नहीं है, एक ही मिनिस्ट्री इंक्लूड है, दूसरी मिनिस्ट्री ने सिर्फ क्या किया है उसको बढ़ाने के लिए, आगे बढ़ने के लिए हेल्प की है। हाँ, पब्लिक लिमिटेड बोल सकते हैं नैन्सी गुप्ता, बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं है। Clear, got it, okay. Love from Jammu, अरे बाप रे बड़ी बात है। चलिए आगे बढ़ते हैं, ध्यान से, अब रुको, अभी डाउट बाद में लेंगे अभी, है ना, अब मुद्दे पे आते हैं। The details of various schemes and initiatives are provided below. वो स्कीम्स इनिशिएटिव्स जो है अलग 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 जो इनिशिएटिव्स है स्कीम्स है वो आप लोगों को अब नीचे एक एक के बाद एक के बाद क्या करी गई है, लाइन से लिख के दी गई है, तो उसको एक एक करके हम पढ़ते हैं। अब जो एनएसडीसी बनाता है, जो अपने ट्रेनिंग सेंटर बनाता है, उसको हम क्या बोलते हैं, प्रधानमंत्री कौशल केंद्र। वो वोकेशनल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट जो बनते हैं उसको हम क्या बोलते हैं, प्रधानमंत्री कौशल केंद्र। तो vocational training needs to be made aspirational to transform India into a skill capital of the world. भाई वोकेशनल ट्रेनिंग इस तरीके से होनी चाहिए, इस तरीके से वोकेशनल ट्रेनिंग प्रोवाइड करी जानी चाहिए, ठीक है ना, वो इस तरीके से होनी चाहिए ताकि हमारा जो इंडिया है उसको क्या बना सके हम, skill capital of the world. मतलब इतने ज्यादा स्किलफुल लोग हम अपनी कंट्री के अंदर जमा कर दे, हम इतने ज्यादा स्किलफुल स्किल्स हमारे कंट्री के अंदर प्रोवाइड कर दे लोगों को, ताकि अब वर्ल्ड में अगर कहीं पे भी स्किल का नाम लिया जाए तो साथ में इंडिया का नाम लिया जाना चाहिए। In line with the same, the Ministry of Skill Development and Entrepreneurship intends to establish visible and aspirational model training center. इसी वजह से वो MTC, that means model training center, her district के अंदर क्या करना चाहते हैं, बनाना चाहते हैं। मतलब देखो उनका इंटेंशन क्लियर है कि कंट्री के हर डिस्ट्रिक्ट के अंदर, ठीक है ना, हम एक क्या बनाए, मॉडल ट्रेनिंग सेंटर, जो प्रधानमंत्री कौशल केंद्र है, that is model training centre है, वो क्या करे हर डिस्ट्रिक्ट के अंदर बनाए, ताकि हर डिस्ट्रिक्ट के अंदर हम क्या प्रोवाइड कर सके, स्किल प्रोवाइड कर सके। ऐसा नहीं कि सिर्फ एक दो जगह बना दिए या बड़े बड़े शहरों में बना दिए और बाकी जगह कुछ नहीं कर रहे, ऐसा नहीं। उनका सिंपल इंटेंशन है हर डिस्ट्रिक्ट में एक तो भी एटलीस्ट हम क्या करें, इसको बनाए, ठीक है ना। तो एनएसडीसी इज इंप्लीमेंटेशन एजेंसी. अब देखो क्या हो गया, एमएसडीसी ने एक विजन देखा, एमएसडीसी का एक विजन है कि भाई साहब हम क्या करना चाहते हैं, हम इंडिया को स्किलफुल स्किल कैपिटल बनाना चाहते हैं वर्ल्ड का। स्किल कैपिटल बनाने के लिए बट ऑब्वियसली बात है कि हर डिस्ट्रिक्ट के अंदर एक ट्रेनिंग सेंटर होना चाहिए, एक वोकेशनल इंस्टीट्यूट होना चाहिए, एक वोकेशनल ट्रेनिंग सेंटर होना चाहिए या मॉडल ट्रेनिंग सेंटर होना चाहिए हर डिस्ट्रिक्ट के अंदर, तभी तो ज्यादा से ज्यादा लोगों को स्किल प्रोवाइड होंगी।
अब ये विजन किसने देखा? एमएसडीसी का, मतलब basically government of India basically through the ministry of skill development and entrepreneurship, इनका विजन है। बट उसको साकार कौन कर रही है, उसको इंप्लीमेंट कौन कर रही है, इंप्लीमेंटेशन एजेंसी कौन है, उसको इंप्लीमेंट करने का, लागू करने का काम कौन कर रही है? एनएसडीसी कर रही है। अब मिनिस्ट्री ने तो ये बात बोल दी, प्रपोजल प्लान बना के दे दिया, अब उसको इंप्लीमेंट करने का पूरा का पूरा काम किसका है? एनएसडीसी का, that is national skill development corporation. वो इस तरीके के इंस्टीट्यूट बनाएंगी, वो जो इंस्टीट्यूट है वो क्या करेंगे, लोगों को ट्रेनिंग प्रोवाइड करेंगे। Got it? तो बेसिकली देखो लिख के भी दिया है कि NSDC is an implementation agency. Clear? Next point, the model training centre envisages to, अब मॉडल ट्रेनिंग सेंटर क्या करता है? क्रिएट अ बेंचमार्क। देखो बच्चे नालायक, 200 बच्चे बैठे लेकिन like model training centre envisages to create benchmark institution that demonstrate aspirational value for competency based skill development training. भाई मॉडल ट्रेनिंग सेंटर जो है उनका इस तरीके से वो बोलते हैं कि हम इस तरीके से काम करना चाहते हैं, इस तरीके से इंस्टीट्यूट क्रिएट करना चाहते हैं ताकि वो बेंचमार्क इंस्टीट्यूट बने, ठीक है ना। एस्पिरेशनल वैल्यू ऑफ कॉम्पिटेंसी के केस में स्किल ट्रेनिंग के लिए एक बेंचमार्क क्या बने, टॉप इंस्टीट्यूट क्या हो, क्रिएट हो, ठीक है ना। और उनका मेन फोकस है क्वालिटी के ऊपर, सस्टेनेबिलिटी के ऊपर और स्टेक होल्डर्स के साथ कनेक्शन के ऊपर। ये किसका फोकस है? इन लोगों का फोकस है। यार दिव्यम, कॉमन सेंस की बात है, एनएसडीसी कौन चला रहा है? एनएसडीसी कौन चला रहा है? पब्लिक और प्राइवेट और गवर्नमेंट। और सबसे ज्यादा फंड किसका है यहाँ पे? प्राइवेट का लगा हुआ है, तो प्राइवेट के पास ज्यादा अथॉरिटी होंगी ना यार, कैसी बात कर रहे हो तू। और transfer from a mandate driven foot model to sustainable model, मतलब सस्टेनेबल मॉडल लंबे समय तक चले, ये इसको बनाने का काम है। क्लियर? अब दो मिनट रुको। और फंडिंग सपोर्ट, अब ये क्या है फंडिंग सपोर्ट? फंडिंग सपोर्ट का मतलब क्या होता है? अब कोई भी मॉडल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट बनाना है, कोई भी इंस्टीट्यूट हर डिस्ट्रिक्ट में जब बनाना है तो भाई वहां पे पैसा लगता है कि नहीं लगता है? हाँ मैं मानता हूँ ये मॉडल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट बनाने के लिए आम जनता को बोला जा रहा है, आम जनता को बोल रहे हैं कि तुम क्या करो, ये मॉडल इंस्टीट्यूट रन भी करो, तुम चलाओ, तुम बनाओ, और एनएसडीसी इसमें आपकी हेल्प करेगा। बट वो बनाने के लिए पैसे लगते हैं कि नहीं लगते? कि बस पूरा मॉडल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट ऐसे ही खुल, खुल जाता है? आप खुद सोच के देखो, कोई भी ट्यूशन क्लास चालू करता है, कोई भी इंस्टीट्यूट बनाता है, नॉर्मल वाला है, कॉलेज बनाता है, स्कूल बनाता है, तो क्या वो हवा में बन जाती है क्या? ऐसी फ्री में बन जाता है क्या? बहुत पैसा लगता है। तो बट ऑब्वियस सी बात है कि अगर क्वालिटी वाली ट्रेनिंग देनी है तो वहां पे क्वालिटी वाले इक्विपमेंट्स की भी रिक्वायरमेंट होंगी, क्वालिटी वाली मशीनरी की भी रिक्वायरमेंट होंगी, क्वालिटी स्टाफ की भी रिक्वायरमेंट होंगी, क्वालिटी बिल्डिंग की भी रिक्वायरमेंट होंगी, अच्छी जगह की, सॉरी क्वालिटी बिल्डिंग क्या होती है, अच्छी जगह की भी रिक्वायरमेंट होंगी। तो बेसिकली ये जो मॉडल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट बनाए जा रहे हैं, इनको बनाने के लिए लगता है पैसा, इनको बनाने के लिए लगता है पैसा, और ये पैसा पैसा इनको बनाने के लिए जो लगता है पैसा, और ये पैसा देने में इनकी हेल्प कौन करता है? एनएसडीसी। इनकी हेल्प, अभी डाउट रुक जाओ, जब आखिरी में आऊंगा तब डाउट पूछना। इनकी हेल्प कौन करता है? एनएसडीसी। समझ में आई बात? वापस से ध्यान से देखो, अब ये बनाने के लिए दो बातें होती है, एक लगता है कैपिटल एक्सपेंडिचर और दूसरा ऑपरेशनल सपोर्ट। ऑपरेशनल सपोर्ट मतलब चलाने के लिए, that is not a but big thing. Operational support का मतलब हो गया जो इंस्टीट्यूट रन करने के लिए समय लगता है, टाइम चीजें आती है, तो वो सपोर्ट हो गया, वो अलग बात हो गई। लेकिन जो मेन पॉइंट है इसके अंदर वो है कैपिटल एक्सपेंडिचर, कि कोई भी इंस्टीट्यूट बनाने के लिए सबसे ज्यादा क्या लगता है? कैपिटल एक्सपेंडिचर, मतलब प्लांट एंड मशीनरी का खर्चा हो गया, इक्विपमेंट्स का, बिल्डिंग का, ये वो सारे खर्चे हो गए, ठीक है ना। अब NSDC will provide a concessional secured loan. NSDC क्या करता है? एक कंसेशनल सिक्योर्ड लोन प्रोवाइड करता है। देखो वर्ड क्या बोला हुआ है, एक तो कंसेशनल और ऊपर से सिक्योर। कंसेशनल मतलब कम रेट में देंगे लेकिन सिक्योर्ड लोन देंगे, इसके बदले में जो भी तुम सामान लोगे वो सब गिरवी रहेगा। मतलब तुमको जो लोन दिया जा रहा है उसके बदले में तुमने प्लांट एंड मशीनरी खरीदा, बिल्डिंग खरीदा, इक्विपमेंट खरीदा, अदर आइटम्स खरीदा, तो बेसिकली वो सारे क्या रहेंगे? सिक्योर्ड, मतलब गिरवी रहेंगे, ठीक है ना। तो इसलिए उसको सिक्योर्ड वर्ड दिया गया है, लेकिन वो कंसेशनल रेट पे देंगे। अगर तुम मार्केट में जैसे बैंक में जाओगे नॉर्मली तो वहां पे दस परसेंट मिल रहा है, तो ये उससे कम में देंगे, तभी इसको कंसेशनल बोला जाता है। एक्चुअल इंटरेस्ट रेट लिख के दिया नहीं है हमारे को, तो उसके ऊपर डिस्कस करके मतलब नहीं है। कितने में देंगे सर, क्या रेट है, वो हमको नहीं पता। अब दिया होता तो बता देते, वो दिया है कि यहाँ पे नहीं दिया, तो हम यहाँ पे आपको इतना बता सकते हैं सिर्फ कि कंसेशनल वर्ड बोला है तो कंसेशनल वर्ड का मतलब हो गया कि जो रेट मार्केट में चल रहा है या बैंकों में चल रहा है उससे कम रेट में आपको क्या दिया जाएगा, यहाँ पे लोन प्रोवाइड किया जाएगा। तो एनएसडीसी जो है, ठीक है ना, वो क्या करता है, जो भी मॉडल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट बनाना चाहता है उनको बनाने के लिए 75% of the project investment. NSDC बोलता है 25% जेब से लगा, 75% हम तेरे को कंसेशनल लोन के तौर पे देंगे, ताकि तू यहाँ पे training infrastructure including purchase of plant and machinery and equipment ये क्रिएट कर सके। यहाँ पे कोई भी ट्रेनिंग एड लग रहा है, एसोसिएट आइटम्स लग रहे हैं, वो बना सके। कोई सिविल वर्क करना है, कोई बिल्डिंग विल्डिंग बनाना है, फ्लोर वोर चढ़ाना है, फैब्रिकेटेड वर्क करना है, फैब्रिक प्री फैब्रिकेटेड स्ट्रक्चर मतलब होता है वो आपने ब्लू टीन के देखे होंगे स्ट्रक्चर आजकल बहुत जगह लगे रहते हैं, बिल्डिंग ना बनाते हुए ब्लू टीन के स्ट्रक्चर इस तरीके से खड़े हो जाते हैं, टीन से बने हुए, प्रोफाइल शीट से बने हुए, तो वो बनाना है तो वो सब सपोर्ट कौन देंगे, ये देंगे। तो बेसिकली तेरे को जो भी तेरी प्रोजेक्ट कॉस्ट है, तेरी प्रोजेक्ट कॉस्ट है एक करोड़ रुपए, तो उसका सेवेंटी फाइव परसेंट सपोर्ट कौन देगा, एनएसडीसी लोन के तौर पे देंगे। क्लियर?
तो बहुत सिंपल है, देखो एनएसडीसी क्या कर रहा है, एमटीसी को बनाने के लिए, जो मॉडल ट्रेनिंग सेंटर बनाने के लिए कैपिटल एक्सपेंडिचर में हेल्प कर रहा है। कैसे हेल्प कर रहा है, तो वो बोल रहा है कि मैं 75% तक प्रोजेक्ट कॉस्ट का 75% तक तुमको क्या दूंगा, लोन दूंगा। तो जो भी तुम्हारी प्रोजेक्ट कॉस्ट है उसका 75% तुमको क्या दिया जाएगा, लोन यहाँ पे इसके थ्रू दिया जाएगा। क्लियर। नेक्स्ट आ जाता है ऑपरेशनल सपोर्ट। ये ऑपरेशनल सपोर्ट क्या होता है, ये ऑपरेशनल सपोर्ट किस चीज का नाम है, ये क्या चीज है ऑपरेशनल सपोर्ट, आओ देखते हैं, ध्यान से सुनना भाई साहब। ऑपरेशनल सपोर्ट का सिंपल सा मतलब होता है, ध्यान से सुनना, जब हम बात करते हैं ऑपरेशनल सपोर्ट की, है ना, तो उसका मतलब होता है जब इंस्टीट्यूट रन होते हैं, इंस्टीट्यूट को रन करने के लिए जो इंस्टीट्यूट रन करने वाले बंदे होते हैं उनको उसमें भी क्या लगती है, हेल्प लगती है। ऐसा नहीं कि भाई वो बंदा बहुत आसानी से खुद ही क्या कर लेगा, पूरा इंस्टीट्यूट रन कर लेगा, ठीक है ना। तो यहाँ पे क्या बोला गया कि sustainability of centres will be assured against dedicated training numbers under Pradhan Mantri Kaushal Vikas Yojana and और its successor scheme, any other scheme जो एमएचडीसी एनएसडीसी की है। ईच पीएमकेके, पीएमकेके मतलब प्रधानमंत्री कौशल केंद्र, केंद्र का नाम हो गया पीएमकेके मतलब प्रधानमंत्री कौशल केंद्र, जो ट्रेनिंग सेंटर है उसको पीएमकेके बोलते हैं। और ये जो स्कीम के तहत है उसको बोला जाता है पीएमकेवीवाई। दोनों का फर्क समझ लो क्या है, एक है पीएमकेवीवाई, एक है पीएमकेके, दोनों में फर्क क्या है। ये PMKKY, PMKVY that is Pradhan Mantri Kaushal Vikas Yojana is an scheme, ये क्या है, स्कीम का नाम है। PMKK is what is an Pradhan Mantri Kaushal Kendra. Are getting my point? मतलब जो इंस्टीट्यूट है, ट्रेनिंग सेंटर है वो। अब each PMKK will be assured a training mandate for 3 years under PMKVY scheme as per common norm subject to capacity. भाई हर जो पीएमकेके रहेगा उसको 3 साल तक का मैंडेट दिया जाएगा, 3 साल तक ये चलाने की अनुमति दी जाएगी। क्लियर होगी बात? तो सिंपल है, ऑपरेशनल हेल्प करा जाता है इंस्टीट्यूट चलाने में। आपको सिर्फ ऑपरेशनल सपोर्ट में इतना ही याद रखना है, हेल्प करा जाता है इंस्टीट्यूट को रन करने में, बाकी कुछ नहीं। बट ऊपर वाला कैपिटल एक्सपेंडिचर वाला पॉइंट आपको याद रखना है। क्लियर हुआ? यहां तक क्लियर है कि एक बार बताओ प्लीज, आई रिक्वेस्ट, यहां तक क्लियर है कि? हेमंत गुप्ता की गवर्नमेंट हर काम नहीं कर सकती ना यार, हर काम अगर गवर्नमेंट करने लगेंगे तो गवर्नमेंट प्रॉपर तरीके से कर ही नहीं पाएंगी। गवर्नमेंट को हर डिस्ट्रिक्ट में लेके आना है तो बट ऑब्वियस सी बात है कि गवर्नमेंट को प्राइवेट वालों को इन्वॉल्व करना ही पड़ेगा। ये थोड़ा सोच प्रैक्टिकल है। तुम ये जो सोचते हो ना हमेशा कि हर चीज गवर्नमेंट कर लेंगे, नामुमकिन है, ये नामुमकिन है, मैं बोल रहा हूँ नामुमकिन है। समझ में आई बात? एक ही है बेटा, एक ही है, हर्षित वर्षन है, एक ही है। यस यस, नहीं, KVY is an institute, Pradhan Mantri Kaushal Vikas Yojana is an institute. Ravi Rathod, ए राम, दीपांशी, ये लो पढ़ो, एम के वी वाई मतलब प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना।
सर बट अगर बाकी प्राइवेट कंपनीज करेंगी लॉस होगा तो प्राइवेट कंपनी बिल्कुल बेयर करेंगी फिर वो, भाई हिस्सा उनका है तो लॉस होगा फायदा होगा वो दोनों उनका रहेगा ना। सर ये जो एनएसडीसी मॉडल ट्रेनिंग सेंटर है, मॉडल है, मॉडल नहीं बनाती है, ये इंडिया में कहाँ कहाँ पर है? बेटा हर डिस्ट्रिक्ट में बेसिकली बना हुआ है, तो आप भी आपके डिस्ट्रिक्ट में जाके ढूंढ सकते हैं या गूगल पे सर्च करो मिल जाएंगे आपके डिस्ट्रिक्ट में कहाँ पे। क्लियर? अरे बोलते क्यों नहीं बोलो, क्लियर? प्री फैब्रिकेटेड बता एक स्ट्रक्चर आता है आजकल, कैसा हो गया है ना, बिल्डिंग विल्डिंग के नहीं बनाई जाती है, बिल्डिंग विल्डिंग जो आपको ईंटों और गोटे मिट्टी से बनती है, ठीक है ना, इससे बिल्डिंग बनाने की जगह आजकल क्या होता है ना, पहले से ही बना बनाया स्ट्रक्चर तैयार रहता है जो कंपनीज में रहता है, वहां पे आते हैं उसको फिट कर देते हैं, तो फिट करके पूरी घर वर बिल्डिंग वगैरह क्या हो जाती है, तैयार हो जाती है। तो अब ये थोड़ा सा नया जमाना चल रहा है, तो नया जमाने में नई चीजें होती है, ठीक है ना। तो पहले क्या होता था कि पूरी बिल्डिंगें बनाई जाती थी, अब वो प्री फैब्रिकेटेड स्ट्रक्चर मतलब वो जो टीन शेड है उसके थ्रू क्या करा जाता है, काम करा जाता है। हाँ सर जिम शुरू कर लो, कर लूँगा भाई, बहुत दिन से बंद पड़ा है, फैक्ट है, तुमने याद दिलाया तो करना ही पड़ेगा, टाइम नहीं मिल रहा है एक्चुअली। सवेरे शाम तुम्हारी क्लासेस चल रही है, एग्जीक्यूटिव की क्लासेस चल रही है, पूरा दिन पूरा पैक चल रहा है, एक घंटा भी नहीं निकाल पा रहा हूँ, बट निकालना पड़ेगा, खैर टाइम तो निकालना पड़ता है। खैर क्लियर। अब थोड़ा सा आगे एक पॉइंट और आता है, इंटरनेशनल स्किल ट्रेनिंग। अब ये क्या है इंटरनेशनल स्किल ट्रेनिंग? अब ये क्या है, थोड़ा ध्यान से सुनना प्लीज, इंपॉर्टेंट है। A country's ability and potential for growth is determined by the size of its youth population. भाई साहब वो बोलता है कि कोई भी कंट्री की पॉपुलैरिटी, सॉरी, कोई भी कंट्री की औकात as an ability and potential वो कंट्री के अंदर कितनी यूथ पॉपुलेशन है इससे जानी जा सकती है। मतलब आज इंडिया की तरफ हर बंदा क्यों आना चाहता है या इंडिया को वर्ल्ड पावर बनाने की बातें क्यों उठ रही है, तो उसके पीछे बहुत कारण ये भी है कि भाई इंडिया के अंदर जो उसकी यूथ पॉपुलेशन है वो काफी ज्यादा है।
मतलब देखो तीन ग्रुप में बांटा जाता है, जीरो से लेके फिफ्टीन ईयर्स की एज वाले लोग, फिफ्टीन से लेके फिफ्टी नाइन तक की एज वाले लोग, और फिफ्टी नाइन के ऊपर वाले, मतलब जो जिनकी उम्र हो चुकी है, सटिया गए हैं, ठीक है ना, वो लोग सिक्सटी के ऊपर वाले लोग, सिक्सटी या सिक्सटी के ऊपर वाले। बट इंडिया के अंदर क्या है, जो यंग पॉपुलेशन है, बेसिकली जो काम करने वाली पॉपुलेशन है वो सबसे ज्यादा है। अब जब काम करने वाली पॉपुलेशन सबसे ज्यादा रहेंगी तो बट ऑब्वियस सी बात है कि कंट्री को आगे बढ़ने से कोई नहीं रोक सकता। अगर बच्चे ज्यादा रहेंगे तो वो अलग केस हो जाता है, बड़े बुढ़े ज्यादा रहेंगे तो वो इतना काम नहीं कर पाएंगे, बच्चे इतना काम नहीं कर पाएंगे। लेकिन अगर यंग पॉपुलेशन ज्यादा है कोई भी कंट्री में तो बट ऑब्वियस सी बात है कि वो कंट्री में आगे बहुत ग्रोथ के पोटेंशियल है, वो कंट्री बहुत आगे बढ़ सकती है, उसकी एबिलिटी बहुत ज्यादा है क्योंकि यूथ की। तो youth today need to be harnessed, उनको हार्नेस करना पड़ेगा, मोटिवेट करना पड़ेगा, स्किल लाइन करना पड़ेगा, स्ट्रीम लाइन करना पड़ेगा, ताकि हमारी कंट्री के अंदर रैपिड प्रोग्रेस हो सके। देखो सिंपल बात है, आज प्रॉब्लम क्या है ना, कई सारे यूथ भटके हुए नहीं, फैक्ट है। आज जैसे फॉर एग्जांपल क्लास चल रही है, है ना, तुम लोग खुद देखो, आज आज क्लास चल रही है, आज संडे है, मानता मैं संडे है, पेपर आने को अभी एक महीना है सिर्फ, एक महीने पहले अगर संडे को दो तीन घंटे क्लास हो रही है, तुम देख रहे हो कि आधे बच्चे गायब है, वो गायब रहते, आधे बच्चे आए, आधे से ज्यादा आए बैठे, लेकिन कुछ सारे बच्चे गायब है। देवर लाइक बाद में कर लेंगे, बाद में देख लेंगे। लेकिन यार तुम ये नहीं समझ रहे हो कि तुम जो आज एज ग्रुप में हो वो एज ग्रुप में तुमको प्रायोरिटी सेट करना चाहिए, वो एज ग्रुप में तुम्हारे लिए प्रायोरिटी सेट होना चाहिए कि भाई मेरे टारगेट्स है, मेरे को ये 22 साल की उम्र तक सीएस कंप्लीट करना है, 21 साल तक की, 22 साल की उम्र तक, 23 साल की उम्र तक, जो भी ये उम्र तुमको रखना है, सीएस कंप्लीट करना है। उसके बाद मेरे को 25 26 तक ये करना है, 30 तक ये करना है। मैं ये नहीं बोल रहा कि अपनी लाइफ को मशीन बना दो, तुम जब चालू करो तब अच्छा है, लेकिन तुम एटलीस्ट खुद को मोटिवेटेड तो रख सकते हो, खुद के अंदर स्किल्स को बढ़ाने का काम तो कर सकते हो। अब वो स्किल कोई भी हो सकती है, I am not saying कि पढ़ाई करो सिर्फ, कोई भी स्किल हो सकती है, समझ में आई बात? तो इसीलिए हमारी कंट्री का जो यूथ है, क्योंकि यूथ बहुत ज्यादा है, अब वो यूथ तभी काम का रहेगा जब वो स्किलफुल रहेगा, अदरवाइज वो क्या काम करेगा, कोई भी यूथ कंट्री का कोई मतलब नहीं है, ठीक है ना। तो इसीलिए वो बोलते हैं कि यूथ को हमारी कंट्री की क्या रखना चाहिए, हार्ड करना चाहिए, हार्नेस, मोटिवेटेड एंड स्किल्ड और स्ट्रीमलाइन करने की बहुत जरूरत है, तभी हमारी कंट्री क्या करेंगी, आगे बढ़ पाएंगी। India has a relative advantage at present over the other countries in terms of distribution of youth population. भाई अदर कंट्रीज के मुकाबले इंडिया के पास क्या एक्स्ट्रा एडवांटेज है, even when compare to large fast growing Asian economies such as China and Indonesia, the two major countries other than India which determine demographic feature of Asia. मतलब इंडिया के साथ साथ आप चाइना और इंडोनेशिया को भी पकड़ो तो उनकी कंट्री के कंपैरिजन में भी इंडिया को क्या है, एडवांटेज है। एडवांटेज सिर्फ इतना सा है कि इंडिया की यूथ पॉपुलेशन क्या है, बहुत ज़्यादा है। अब इंडिया की यूथ पॉपुलेशन ज़्यादा होने की वजह से इंडिया को फायदा बहुत ज़्यादा मिलने के चांसेस है, but that depends again on youth हमारे कंट्री के। अगर यूथ प्रॉपरली तरीके से काम करेगा तो कंट्री बहुत आगे बढ़ पाएंगी। तो फिर किसी को इंडिया से फॉरेन जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ये गारंटीड है कि आने वाले बीस साल या दस साल बाद फॉरेन से लोग इंडिया में आएंगे।
इंडिया से क्या आएंगे बाद में आओ, ठीक है ना, कहाँ पे आएंगे, इंडिया में आएंगे। क्लियर? एक सेकंड गाइस, हाँ एक सेकंड, एक सेकंड गाइस, एक सेकंड गाइस, जस्ट एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड, सॉरी सॉरी गाइस, क्या है ना वो, क्या है, क्या बताऊँ तुमको, जनरली कैसा होता है कि ऑफिस में कोई ना कोई रहता है, बट आज कैसा है, संडे है, तो सारा स्टाफ छुट्टी पे है, सारा का सारा, अकेला तुम्हारा भाई बैठा है। सो, अब एक आंटी है जनरली, वो मतलब काफ़ी उम्र के हैं, वो आते हैं कई बार ऑफिस में मतलब मांगने, तो उनको खाली हाथ भेज देना मेरा मन नहीं मानता, इसलिए तो मैं थोड़ा सा बाहर चले गया। Really sorry for that. Okay, किसी को ऐसा खाली हाथ भेज देना बाद में अच्छा मेरे को बोल तो देता हूँ मैं, लेकिन फिर अच्छा नहीं लगता, पहले दो मिनट उठ के देना ही है ना, दे दिया। ओके चलिए, क्लियर होगी बात, तो ये बात है क्लियर। नेक्स्ट पॉइंट आता है skill development and entrepreneurship policy. अब ये गवर्नमेंट की एक और स्किल डेवलपमेंट और एंटरप्रेन्योरशिप पॉलिसी को बढ़ावा देने के लिए पैराग्राफ लिखा हुआ है, बट ये आपको सिर्फ और सिर्फ जस्ट रीड आउट करना है, सेल्फ रीड है, जो हमने अभी तक पढ़े उसी का ब्यौरा दिया हुआ है। तो ये जो डब्बा है ये आपको सिर्फ और सिर्फ एक बार सेल्फ रीड करना है, ये जस्ट सेल्फ रीड करना है आपको। मारो एक बार रीड सेल्फ, अभी मारो, अभी अभी, तो मैं आगे बढ़ता हूँ, फिर इंपॉर्टेंट पॉइंट पे आता हूँ। एक बार सेल्फ रीड मारो, कोई डाउट है तो अभी पूछ लो। ये सेल्फ रीड करना है, जो अभी तक पढ़ा है उसी का ब्यौरा है, इनडायरेक्टली थोड़ा सा अलग लैंग्वेज में लिखा है, या चलो बाद में पढ़ लेना तुम, ठीक है, तुम आराम से बाद में तसल्ली से पढ़ लेना, कोई दिक्कत नहीं है इसको। हाँ नैन्सी गुप्ता। चलिए नेक्स्ट आता है PDOT, that is pre departure orientation training. अब ये क्या है, थोड़ा ध्यान से सुनना, बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है। PDOT, pre departure orientation training क्या होती है ये? PDT, PDOT, pre departure orientation training क्या होती है भाई, किसको कहा जाता है, क्या होती क्या है ये?
हाँ, पीडीओटी होती क्या है, ध्यान से सुनना। अब बात क्या आती है, देखो क्या होता है ना, जब भी कोई बंदा हमारी कंट्री से फॉरेन जाता है, हमारी कंट्री के लोग जब भी कहाँ जाते हैं, फॉरेन जाते हैं, यहाँ से इंडिया से कहाँ जाते हैं, फॉरेन जाते हैं, ठीक है ना। तो उनको फॉरेन जाने के समय ना कुछ प्रॉब्लम्स आती है। यानी भाई अगर तुम यहाँ से फॉरेन चले जाते हो तो वहाँ के कायदे, वहाँ के कानून, वहाँ के रूल्स रेगुलेशन, बहुत सारे फैक्टर्स हैं जो इंडिया से अलग रहते हैं। मतलब अगर आप इंडिया के कंपैरिजन में देखेंगे तो वहाँ के कई सारे रूल्स रेगुलेशन, कायदे कानून क्या रहते हैं, अलग रहते हैं। कई जगह के ड्राइविंग रूल्स अलग रहते हैं, कई जगह पे इंडियन लाइसेंस चलता है, इंडियन लाइसेंस कई जगह पे नहीं चलता है। कई जगह पे बहुत सारे फैक्टर्स है, जैसे आप दुबई में जाओ तो नमाज के वक्त बहुत सारे नॉर्म्स फॉलो करने पड़ते हैं, रोजे जब चल रहे तब नॉर्म्स फॉलो करने पड़ते हैं। तो हर कंट्री का एक कुछ ना कुछ क्या रहता है, डिफरेंशिएशन रहता है, हमारी कंट्री से अलग होता है, कल्चर अलग होती है, लैंग्वेज अलग होती है, बहुत सारे डूज और डोंट्स होते हैं कि वो चीज़ें वहाँ पे नहीं करनी चाहिए। और कोई आप ये ईरान, इराक ऐसे कुछ कंट्रीज में चले जाओ तो यहाँ तो बहुत खतरनाक खतरनाक कांड पीट पीट सकते हैं। तो बेटर है कि आप लोगों को पहले से ही वो चीज़ों के बारे में क्या चल सके, पता बताया जा सके। तो बेसिकली जब भी इंडिया से माइग्रेंट वर्कर्स, माइग्रेंट वर्कर्स मतलब जो बाहर जाके जॉब करना जा रहे हैं, जो इंडिया से बाहर जाके क्या कर रहे हैं, जॉब कर रहे हैं, उन लोगों का उनके जाने के पहले एक ओरिएंटेशन प्रोग्राम रखा जाता है। मतलब जैसे ही वो डिपार्ट होने वाले रहते हैं, डिपार्चर मतलब इंडिया से जो जाने वाले हैं, उन डिपार्ट होने के पहले इंडियन गवर्नमेंट की तरफ से उन लोगों का एक पीडीओटी प्रोग्राम के तहत ओरिएंटेशन प्रोग्राम रखा जाता है। पीडीओटी मतलब pre departure orientation training programme, pre departure orientation training उनका क्या करा जाता है, रखा जाता है। Are you getting my point? तो ये pre departure orientation training programme का मतलब क्या हो गया कि भाई साहब हमारी कंट्री के अंदर जब भी कोई माइग्रेंट वर्कर्स बाहर जाएंगे तो उनको क्या दिया जाएगा, ट्रेनिंग दी जाएंगी। और वो ट्रेनिंग के अंदर क्या करा जाएगा, उनको दूसरी कंट्रीज के language, culture, dos and don'ts of destination countries, मतलब जो कंट्री में वो क्या कर रहे हैं, जा रहे हैं, वहां की इमिग्रेशन प्रोसेस क्या है, वहां की वेलफेयर मेजर्स क्या है, वहां पे पेमेंट करने का सिस्टम क्या है, बहुत सारी चीजें। देखो कैसा होता है ना, दूसरी कंट्री में चले तो जाते हैं लोग, लेकिन जाने के बाद उनको वहां का चीजें नहीं पता रहती, वहां के बारे में डिटेल में पता नहीं रहती है। तो वो सारी चीजें कहाँ पे के थ्रू प्रोवाइड करी जाती है, वो पीडीओटी प्रोग्राम के तहत प्रोवाइड करी जाती है। Point clear? अब ये पीडीओटी प्रोग्राम रखता कौन है? ये पीडीओटी जो प्रोग्राम है, pre departure orientation training programme, ये रखता कौन है, इसको इनिशिएट कौन करता है, इसको लॉन्च कौन करता है? सो बेसिकली पीडीओटी प्रोग्राम जो है, that is pre departure orientation training programme, भाई साहब ये ध्यान से सुनना, the ministry of external affairs, विदेश मंत्रालय, विदेश मंत्रालय जो होता है ना, मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स, किसके कोलैबोरेशन के साथ, ministry of skill development and entrepreneurship, basically दोनों मिलके कोलैबोरेट करते हैं, दोनों मिलके ये पीडीओटी प्रोग्राम रखते हैं। मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स भी करता है, उसके साथ कौन मिलके करता है, ministry of skill development and entrepreneurship, MSDE, that is MEA, मतलब ministry of external affairs with ministry of skill development and entrepreneurship, ये दोनों मिलके ये प्रोग्राम क्या करते हैं, रखते हैं। Are getting my point? PDOT. अब ये पीडीओटी प्रोग्राम जो है अगेन इंप्लीमेंटेशन एजेंसी कौन है? एनएसडीसी, ठीक है। ये जो पीडीओटी प्रोग्राम है ये दो तरीकों में होता है। एक होता है लॉन्गर वेरिएंट ऑफ पीडीओटी जो कि होता है 160 आवर्स का, एक होता है शॉर्टर वेरिएंट ऑफ पीडीओटी जो कि होता है एक घंटे का, एक दिन का। मतलब क्या होता है देखो, अब क्या होता है ना, जो माइग्रेंट वर्कर्स जाने वाले हैं, अब कई माइग्रेंट वर्कर्स को इंडिया से जाने में टाइम है, उनके पास समय है, तो उनको एक डिटेल्ड उनका ओरिएंटेशन प्रोग्राम जो कि 160 घंटे का रहता है, एक दिन दो दिन का नहीं रहता है, 160 घंटे का, बहुत बड़ी बात है, 160 घंटे का प्रोग्राम रहता है, ठीक है ना, वो ऑर्गेनाइज करा जा सकता है, तो वो अटेंड कर सकते हैं। वहाँ पे बहुत ज़्यादा डिटेलिंग में सामने वाली कंट्री के बारे में, वहाँ पे किस तरीके से काम होगा, लैंग्वेज प्रॉपर तरीके से सिखाई जाएंगी आपको, वहाँ की क्या लैंग्वेज है, डिजिटल लिटरेसी क्या है, सारी चीज़ें आपको वहाँ के पूरा नॉलेज दिया जाएगा। क्योंकि 160 घंटे का प्रोग्राम है तो समय बहुत है, तो अच्छे से डिटेलिंग में आपको समझाया जाएगा। लेकिन आप कोई शॉर्टर, कोई जल्दी से जल्द जाना चाह रहा है, जल्दी जा रहा है, उसके पास समय नहीं है कि वो 160 घंटे का प्रोग्राम अटेंड कर सके, तो वो एक दिन का प्रोग्राम भी अटेंड कर सकता है। अब देखो इसमें जो माइग्रेंट वर्कर जा रहे हैं उनका ही भला है। अब अगर आप ये बात समझो तो माइग्रेंट वर्कर जो जा रहे हैं उनका ही इसमें भला है। समझ में आई बात कि वो ये प्रोग्राम अटेंड करे तो सामने वाली कंट्री के बारे में हर चीज उनको पता चल जाएंगी। तो लॉन्गर वेरिएंट ऑफ पीडीओटी वो अटेंड करते हैं तो वो भी अच्छा है, नहीं करते हैं तो ये भी ये कर सकते हैं। क्लियर होगी बात? लॉन्गर वेरिएंट नहीं कर सकते हैं तो ये कर सकते हो। अरे बोलो यस और नो, बोलो, क्लियर। अब ध्यान से सुनना, A longer variant of PDOT that is 160 hours was offered at all ISSC, IISc. IISc का मतलब होता है इंडिया, ISC का मतलब होता है India International Skill Centre. IISc का मतलब होता है इंडिया इंटरनेशनल स्किल सेंटर। वहां पे ये प्रोग्राम क्या करा जाता है, अरेंज करा जाता है। क्लियर? हाँ या ना? जो डिपार्ट जल्दी से जाने वाले उनके लिए ये प्रोग्राम है वन डे वाला। PDOT program delivered by trainers who are undergo training of trainers, मतलब ये जो कौन प्रोवाइड करता है तो टीओटी होते हैं। टीओटी मतलब जो ट्रेनिंग ऑफ ट्रेनर्स होती है, वो ट्रेनर्स जो बनते हैं वहाँ पे, वो लोग क्या करते हैं, इसको प्रोवाइड करते हैं। टोटल 52 ट्रेनर्स एग्जिस्टिंग में काम कर रहे हैं इसके लिए, जब ये ट्रेनिंग क्या करते हैं, प्रोवाइड करते हैं। क्लियर? तो बहुत चिल्लर था, उसके बाद टेक्निकल इंटर्न ट्रेनिंग प्रोग्राम भी एक रखा गया, वो लास्ट पॉइंट है आज का, तो वो समझते हैं इसके बाद। नहीं, अलग अलग टाइम है मुक्ता सबके, ऐसा कोई स्पेसिफिक फिक्स टाइम नहीं है। क्लियर? वैसे तो जो वन डे वाला है वो रेगुलर बेसिस पे ऑनगोइंग रहता है, ठीक है ना, ताकि आप कभी भी उसको अटेंड कर सको। दी प्रोग्राम, अब ये थोड़ा सा एक आखिरी पॉइंट है, technical intern training program. The program promotes international collaboration through the transfer of skill, technology and knowledge among the participating countries, thereby contributing toward the human resource development. अब ये क्या है, देखो क्या होता है ना कि हमारी कंट्री चाहती है कि जो हमारे कंट्री के लोग हैं वो दूसरी कंट्री में जाके वहाँ की कंट्री में क्या काम चल रहा है, वहाँ की कंट्री किस तरीके से काम कर रही है, वहाँ की कंट्री में क्या क्या तरीके से न्यू टेक्नोलॉजी यूज होती है, वो जाके सीखे और वो सीख के फिर इंडिया में आके वो चीजों को इंप्लीमेंट करे। देखो जैसे जापान है, जापान आज की तारीख में अगर आप सभी को पता है, जापान की अगर हम बात करें तो सबसे ज्यादा टेक्नोलॉजी ओरिएंटेड कंट्री है, तो वहाँ की टेक्नोलॉजी बहुत खतरनाक और बहुत जोरदार होती है। सो इंडियन गवर्नमेंट चाहती है कि हमारी कंट्री के कुछ लोग एज ए इंटर्न बन के, इंटर्न ट्रेनिंग मतलब क्या हो गया, एज ए इंटर्न बन के सीखने के हिसाब से इंटर्न बन के वो बड़ी बड़ी कंपनी जो जापान में है, जापान की इंडस्ट्रियल सोसाइटी में है, ठीक है ना, उनके पास जाए, वहां पे तीन से लेके पांच साल तक क्या करे, वो काम करे। वहां पे क्या करे, वो तीन से लेके पांच साल तक काम करे। कहाँ पे? जापान में जाके। Are you getting my point? कौन इंटर्न बन के जाए, कौन? इंडिया के लोग। तो बेसिकली इंडियन गवर्नमेंट क्या करती है, सिलेक्ट करती है यूथ को और वहां क्या करती है, सेंड करती है। तो मतलब आप भी, आप ऐसे जिसको जाना है वो भी ये प्रोग्राम के तहत जा सकता है, ठीक है ना। इतना आसान नहीं है, सिलेक्शन होता है प्रॉपर तरीके से, उसके बाद ही जाया जाता है। तो ministry of skill development entrepreneurship, government of India and ministry of justice, ministry of foreign affairs, ministry of health, labour welfare of Japan signed memorandum of cooperation initiating technical intern training program in October 2017। Basically क्या करा जा रहा है, ये प्रोग्राम 2017 से चलाया जा रहा है। ये मेरे को लगा ही था, एमईए का फुल फॉर्म मेरे को लगा ही था, ये लो एमईए का फुल फॉर्म, नालायक नहीं नैन्सी, एक दिन या 160 आवर्स, वन डे शॉर्टर और लॉन्गर 160 आवर्स। क्लियर? अरे यहाँ तक क्लियर है क्या बोलो? नहीं नहीं कोई बात नहीं sir, I am not getting कि जो ट्रेनिंग सेंटर्स है उनकी अर्निंग कैसे होती है। देखो या तो गवर्नमेंट प्रोवाइड करती है हेमंत पैसा, या थोड़ा बहुत पैसा लोगों से लिया जाता है, पब्लिक से जो ट्रेनिंग लेते आते हैं। पर जितना मैंने देखा है इसमें गवर्नमेंट अपनी तरफ से फंड्स प्रोवाइड करती है, ठीक है ना, ताकि जो ट्रेनिंग देने वाले हैं उनका फायदा हो और साथ में वो ट्रेनिंग भी दे।
हाँ भाई रविंद्र, इतने खतरनाक खतरनाक मत कर, पढ़ाई पे ध्यान दे। क्लियर? चलो आई होप क्लियर। पूरी कंट्री में अलग अलग सेंटर है बेटा, वहाँ पे उनके सेंटर्स पे दी जाती है, आईआईएससी में भी दी जाती है और अलग अलग छोटे मोटे सेंटर्स वहाँ पे भी दी जाती है। हर्षित, चलिए ओके गाइस, देन फिर मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में कल। एंजॉय योर संडे। अब पढ़ लेना, पर पहले शाम तक पाँच बजे तक आज पढ़ लेना, और अभिजीत सर की क्लास बिल्कुल अटेंड करना इसके बाद, ज़रूरी है, इंपॉर्टेंट है, है ना। क्या पता कुछ इंपॉर्टेंट पढ़ाने वाले हैं, बोल तो रहते पता नहीं तुम्हारे को मालूम, मेरे को नहीं मालूम, तो बोल रहे थे कि सर आज बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, बोले ओके ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, till then thank you so much. अच्छा लगा तो कमेंट करके जाना, लाइक करना, शेयर करना, इंस्टा पे टैग करना, ठीक है ना। इंस्टा पे फॉलो भी कर सकते हैं आप मेरे को। Thank you so much guys, bye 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 bye.